हेलो दोस्तो वेलकम बेग आपका हमारे चेनल में स्वागत है दोस्तो चैसा कि आप जानते हैं कि कोई ना कोई जानवर अगर आपके सपने में आता है तो उसका कोई ना कोई परिणाम आपकी जिन्दगी में अवश्य बढ़ता है आज की हम वीडियो लेकर आएं कि सपने में अगर आप बंदर को देखते हैं और किस परकार से देखते हैं वो आपकी जिन्दगी में क्या परभाव डाल सकता है आने वाले समय में तो दोस्तो आज का वीडियो आपके लिए हो सकता है खास इस वीडियो को देखने से पहले दोस्तो मैं आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक कर दें और लाइक करने के शाथ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लास्ट में जाकर इसे स कहना चाहूंगा कि हमारे लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए हमारा यूटूब चेनल को सस्क्राइब कर ले तो दोस्ते चलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सपने में अगर आपके भी आ रहा है बंदर तो क्या देने वाला है आपकी जिन्दगी में दस्टक क्या आपकी जिन्दगी में बंदर आने से कुछ अच्छा होने वाला है या कुछ बुरा होने वाला है कुछ सुब होने वाला है या असुब होने वाला है तो सपने में बंदर अगर आपको देखे तो इसका आज आपको मतलब बताएंगे तो दोस्तो सबसे पहले सपने में बंदर अगर आपको गुसे में दिखाई देता है आपको किसी भी परकार से कहीं भी अगर सपने में आपको बंदर गुसा दिखाई दे रहा है गुसा करते हुए किसी चीज पर तो अगर आपको ऐसे सपने आई रहे हैं और वे बंदर गुस तो दोस्तो जितना हो सके आपको जब सपना आए तो उसके बाद दोस्तो आपको तोड़ा बच कर चलना चाहिए किसी छोटी छोटी बात को लेकर लगडाई जगडा नहीं करना चाहिए क्योंकि दोस्तो उसके बाद वो आपका विक्राल रूप भी ले सकती है लड़ाई और उससे आपकी परतिष्टा कम भी हो सकती है, सपनों में बंदर अगर आपको खुश दिखाई देता है, सपनों में अगर आपको बंदर किसी भी परकार से खुश दिखाई दे, किसी भी तरे, किसी भी जगे, तो इसका मतलब आपकी जिन्दकी पर क्या होने वाला है सीधा, जुड़ने वाले हैं उसमें मिठास आने वाली है तो दोस्तो अगर आपको सपने में बंदर कुछ दिखाई दे तो इसका ये परिनाम जरूर आप से साथ होगा तो आप जितना परसंद रहें सपने में बंदर कुछ खाते हुए दिखाई दे वो कुछ भी खा रहा हो दोस्तो जिस केला बनाना आदी जो भी फरूट खा रहा हो तो आपके सबने में खाते हुए या फिर कुछ फल काते हुए दिखाई दे रहा हो तो इसका सुचक है कि आपकी जिंदगी से ग्रीबी द्रिद्रता बिमारी आने वाली है इसका अर्थ है दोस्तों तो थोड़ा आप अपने पूंजी को निवेश करने से पहले थोड़ा सोच समझ कर निवेश करें कि द्रिद्रता का नाश यही है कि दोस्तों आपके ग्रीबी या विमारी आपके घर में कोई परशानी आ सकती है तो थोड़ा बच कर समल कर चलिए सबने में बंदर का काटने का मतलब क्या होता है दो आपको बच कर चलना चाहिए आपको बच कर रहना चाहिए अगर आप ड्राइव करते हैं तो बच कर ड्राइव करें समल कर चुकन होकर ड्राइव करें तो दोस्तों अगर आप कोई रोग है तो उसका अगर आप ज़्यादा जल्दी से जल्दी इलाज करा लें तो ठीक रहे एक वेल आइकन का गंटा होगा उसको सस्क्राइब कर ले दोस्तों इससे हमारा वीडियो को नोटिफिक्शन आपको सबसे पहले मिल जाएगा